हे डियर स्टूडेंट, जैसे कि आपके हिंदी का एग्जाम का और कुछ ही घंटा बाकी है, तो डियर स्टूडेंट सब चाहते हैं कि हमें कोई वायरल प्रश्न मिल जाए और वही अच्छे से इसको पढ़ ले, वही जाकर के हम पूरी तरह से अच्छे से छाप दे। अक्सर बिहार बोर्ड में जो है क्वेश्चन लीक होता है, लेकिन लीक होने का उसका मतलब 10 से 15 मिनट पहले लीक किया जाता है, इतना समय पहले नहीं लीक किया जाता। आपको हम ये नहीं कह रहे कि हम आपको क्वेश्चन पेपर ही सॉल्व किया कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट आपको बता दें, सौ प्रश्न लेके आएंगे, सौ में अगर पचास प्रश्न अगर आपका सीधे सीधे एग्जाम में आ जाए तो आपको कैसा लगेगा। जी हाँ दोस्तों, यानी उसी तरह आपका यानी सौ प्रश्न लेकर के अभी आया है और सौ में आपको हंड्रेड है कि पचास प्रश्न आपका सीधे सीधे आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपके लिए कैसा रहेगा, तो डियर स्टूडेंट आप अच्छे से इसको रट लीजिए, याद कर लीजिए, देख लीजिए, ठीक है। बिल्कुल आपको यही से सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और साथ में अपने दोस्तों को एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहलाता है कि भगत सिंह का जन्म यानी कब हुआ था। एक नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है डियर स्टूडेंट। इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, यानी अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात को जो है भगत सिंह का जन्म हुआ था, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पे। मैं नास्तिक क्यों हूं, ये किसका लेख है, यानी मतलब मैं नास्तिक क्यों हूं ये किसका लेख है, तो बताइए। दो नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी भगत सिंह का, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे, यानी बंदी जीवन किसकी कृति है। तीन नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो बंदी जीवन जो आपका यानी यानी सची सचिंद्र नाथ यानी सान्याल की, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार आपके स्क्रीन पे, यानी अम्रपाली यानी अम्बापाली ने तथागत को क्या क्या मतलब सौंपा था, तो बताइए। इन चारों में से इसका राइट ऑप्शन आपको बताना है। चार नंबर सवाल का आंसर आपका यानी आम्रवन, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच आपके स्क्रीन पे। मेरठ के महंत ने गांधी जी को कहां शरण दी थी, यानी मेरठ के महंत ने जो है गांधी जी को कहां शरण दी थी, आपको ये बताना है। पांच नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा यानी एक महुए के पेड़ के नीचे, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह आपके स्क्रीन पे। ओ सदानिया के लेखक है, यानी ओ सदानिया का जो लेखक है ये कौन है आपको बताना है। छह नंबर सवाल का आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर आपका हो जाएगा जगदीश चंद्र माथुर, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पे। एक लेख और एक पत्र के रचनाकार जो है कौन है। सात नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। सो एब्सोल्युटली आपका आपका जो आंसर है नहीं करेक्ट होना चाहिए। एक लेख और एक पत्र के रचनाकार जो आपका यानी कौन है, बिल्कुल इसका आंसर आपका करेक्ट होगा, यानी भगत सिंह, ऑप्शन आपका सी एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ आपके स्क्रीन पे। हाँ, भगत सिंह के पिता सरदार किशन सिंह तथा चाचा अजीत सिंह किसके सहयोगी थे। आठ नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। बिल्कुल आपका आंसर यानी एब्सोल्युटली करेक्ट होगा लाला लाजपत राय, यानी ऑप्शन आपका बी जाता है इसके साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ठीक है। हम लोग के पास समय बहुत कम है और इन कम समय में हमें बहुत सारा क्वेश्चन को यानी सॉल्व करना है, इसलिए आपको हम समझा नहीं पा रहे, आप लोग इतना मैनेज कर सकते हैं। भगत सिंह ने अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवान भारत सभा का गठन यानी कब किया था? नौ नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। बिल्कुल इसका आंसर आपका एब्सोल्युटली करेक्ट होगा, यानी उन्नीस उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन पे। हाँ, निम्नलिखित में से यानी कौन सी रचना मोहन राकेश की है? तो बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा दस नंबर सवाल का। बिल्कुल इसका आंसर आपका ना आने वाला कल, यानी ऑप्शन आपका सी के साथ जाता है, राइट आंसर आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पे, किसकी मां पागल हो गई, यानी किसकी मां जो है पागल हो गई थी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। बिल्कुल आपका आंसर यानी बी राइट आंसर आंसर हो जाएंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा, यानी सिपाही की मां जो है पागल हो गई थी, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, बारह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, मुन्नी की उम्र कितनी हो गई, यानी मुन्नी की उम्र जो है कितनी हो गई थी। बारह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, तो वो चौदह वर्ष हो गया था, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से यानी बिस्नी की पड़ोसिन जो है कौन है? तो बताइए तेरह नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। बिल्कुल इसका आंसर आपका करेक्ट होगा, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएंगे, यानी Kunti will be the right answer हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह आपके स्क्रीन पे। हाँ, संवाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो संवाद में आपको सबसे महत्वपूर्ण बताना है। चौदह नंबर सवाल का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यह आत्मीयता हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन पे, बालकृष्ण भट्ट ने कौन सा मासिक यानी पत्र निकाल मतलब निकाला था? तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी बालकृष्ण भट्ट ने कौन सा यानी मासिक पत्र निकाला था, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी हिंदी प्रदीप नामक, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपके स्क्रीन पे, यानी संयोगिता स्वयंवर किसकी रचना है? तो बताइए सोलह नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। बिल्कुल इसका आंसर आपका श्रीनिवास दास की, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन पे। हाँ, लहना सिंह के गाँव का क्या नाम है? तो बताना है सत्रह नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। लहना सिंह के गांव का जो नाम था यानी क्या था? बिल्कुल इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मांझी, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन आपके स्क्रीन पे, लहना सिंह किस पद पर यानी था? तो अठारह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना, लहना सिंह जो है ये किस पद पर था? तो इसका आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी जमादार के थे, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके स्क्रीन पे, लहना सिंह की मृत्यु यानी किसकी गोद में हुई थी? तो बताइए लहना सिंह की जो मृत्यु है ये किसके गोद में हुई थी? उन्नीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो ये हुआ था यानी वजीरा सिंह का, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस आपके स्क्रीन पे। हाँ, पलटन का विदूषक कौन था? तो बताइए बीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। पलटन पलटन का जो विदूषक था ये वजीरा सिंह था, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आपके स्क्रीन पे, सरकार ने सूबेदार को जमीन कहाँ दी? यानी सरदार ने जो है सूबेदार को जो जमीन जमीन जो दिया था यानी कहाँ पे दिया था, ये लायलपुर में दिया था, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 आपके स्क्रीन पे, कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की लिखी हुई नहीं है? कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की लिखी हुई नहीं है? 22 नंबर सवाल का आपको आंसर बताना डियर स्टूडेंट। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी कफन जो है यानी किसका, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की लिखी हुई कहानी नहीं, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 आपके स्क्रीन पे। हाँ, गुलेरी जी की यानी गुलेरी जी किस गांव के मूल निवासी थे, यानी गुलेरी जी किस गांव के मूल निवासी थे? 23 नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी गुलेर का होगा, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 आपके स्क्रीन पे। उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है यानी कौन थे? तो बताना आपको उन्नीस सौ चौहत्तर में जो बिहार के बिहार प्रदेश के जो मुख्यमंत्री थे तो कौन थे आपको बताना है। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका चौबीस नंबर सवाल का आपका आंसर यानी करेक्ट होना चाहिए, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएंगे, कृष्ण वल्लभ भाई शाह, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर पच्चीस नंबर सवाल जिसे आप देख पा रहे हैं, जयप्रकाश नारायण का बचपन का क्या नाम था? तो बताइए पच्चीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण का बचपन का जो नाम था यानी मोनू था, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपके स्क्रीन पे, जयप्रकाश नारायण ने किस साल यानी छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया था? छब्बीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसका आंसर आपका करेक्ट हो जाएंगे, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे उन्नीस सौ सतहत्तर में, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके स्क्रीन पे, जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि जो दी गई थी यानी कब दिया गया था? तो भारत जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की जो उपाधि दिया गया था ये कब दिया गया था, तो इसके बारे में आपको लोगों को पता ही होगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी बी उन्नीस सौ अंठानवे में, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आपके स्क्रीन पे, उर्वशी किसकी रचना है? बताइए अट्ठाईस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, उर्वशी जो है ये किन की रचना है? तो ये हो जाएगा आपका रामधारी सिंह दिनकर का रचना, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके स्क्रीन पर, माटी की मूर्ति रचना जो है किन की है, किसकी है? हाँ, तो उनतीस नंबर सवाल का आपको आंसर पता ही होगा, यानी रामवृक्ष बेनीपुरी के, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस आपके स्क्रीन पे, युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति जो है यानी क्या है? तीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई लिखी गई काव्य कृति जो है यानी किनका है? तीस नंबर सवाल का आपका आंसर बताना होना। तो बिल्कुल आपका इसका आंसर आपका कुरुक्षेत्र, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस आपके स्क्रीन पे, अर्धनारीश्वर कलिप्त यानी रूप जो है यानी किनका है? इकतीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर आपका शिव और पार्वती का, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपके स्क्रीन पे, गांधार थी जो थी यानी कौन थी? दुर्योधन की माँ थी, कृष्ण की माँ थी, अर्जुन की माँ थी, यानी बलराम की माँ थी। तो बताइए बत्तीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा?
तो बिल्कुल इसका आंसर आपका करेक्ट होगा, यानी दुर्योधन की माँ हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके स्क्रीन पे। प्रेमचंद थे यानी क्या थे? गीताकार थे, कथाकार थे, फिल्मकार थे, आपका संगीतकार थे। तो बताइए तैंतीस नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा? सो डेफिनेटली आप लोगों का यानी आंसर करेक्ट होना चाहिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी कथाकार, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके स्क्रीन पे। अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है? जल्दी बताइए, या अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? जल्दी बताएंगे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है डियर स्टूडेंट। बिल्कुल आप लोगों का आंसर जो है बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट होगा। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी रामधारी सिंह दिनकर, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर मतलब आपका क्या है पैंतीस है। बिल्कुल देखिएगा, रोज कहानी के नायक कौन है? तो रोज कहानी के जो है जो मालती जो है इसका यानी पात्र है, यानी मालती जो है किसका रोज कहानी के यानी पात्र है, यानी ऑप्शन आपका सी और राइट आंसर हो जाएंगे। जो भी बच्चे आप लोग पैंतीस का सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। और इसमें जो होगा यानी टीटी इसका पुत्र का नाम था, यानी टीटी, ठीक है। और ये चीज़ आपको पता होगा उसका पति जो थे यानी डॉक्टर थे और वो उसका नाम महेश्वर थे, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके स्क्रीन पर। कौन सी रचना आगे की नहीं है? तो आगे की इनमें से यानी कौन सी रचना नहीं है? थर्टी सिक्स नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो देखिए आगे जो है यानी तिरछी जो है आगे का नहीं है, इसका किसका है ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सैंतीस नंबर सवाल, रोज कहानी की नायिका आपको तो बता ही दिए थे मालती होगा इसका रोज कहानी के नायिका, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट आपके स्क्रीन पर। रोज कहानी में अतिथि बनकर यानी आता है, यानी अतिथि बनकर जो रोज कहानी में आता है वो कौन आता है? अड़तीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मालती के दूर के रिश्ते का भाई, यानी मालती के दूर के रिश्ते का भाई आता है, यानी लेखक आता है, यानी रोज के यानी आगे जी आता है, ठीक है। ये चीज़ तो आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे जो आ गया है। रोज कहानी यानी घंटे किस यानी उखाड़ मतलब खरखर के साथ यानी समाप्त होती है। रोज कहानी में रोज कहानी यानी घंटे की यानी किस खर मतलब खरकन के साथ यानी समाप्त होती है। उनचालीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी ग्यारह पर यानी क्या हो जाता है यानी समाप्त हो जाता है, यानी ऑप्शन आपका डी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए मालती का पति क्या था यानी क्या है? चालीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना। मालती का पति जो है यानी क्या है, तो वो जो यानी डॉक्टर थे, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस आपके स्क्रीन पे। ओसदांडा किन किनको निमित्त बनाकर यानी लिखा गया है? इकतालीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। जो ये लिखा गया है यानी गंडक को यानी निमित्त बनाकर लिखा गया है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस आपके स्क्रीन पर। थारन शब्द किस शब्द से यानी विकसित है? तो बताइए बयालीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी थार को बनाकर यानी लिखा गया, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपके स्क्रीन पे। हाँ, कर्नाट वंश के राजा हरि सिंह जो है यानी को किसका यानी मुकाबला करना पड़ा? तो बताइए तैंतालीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है डियर स्टूडेंट। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी गयासुद्दीन तुगलक को, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर आपके स्क्रीन पर। चंपारण में धांगर कहाँ से आए थे? तो धांगर जो आए थे चंपारण में वो छोटा नागपुर से आए थे। धांगर का मतलब होता है क्या, यानी जो आपका यानी भाड़े का मजदूर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, क्या कहलाता है भगत सिंह का जन्म यानी कब हुआ था? तो आपको पता होगा भगत सिंह का जन्म अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात को आता है, यानी ऑप्शन आपका ए के साथ जाता है, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए वही बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स आपके स्क्रीन पर। भगत सिंह के चाचा का नाम क्या था?
तो छियालीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना, भगत सिंह के जो चाचा का नाम था वो क्या था, आप लोग बताइए। छियालीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, जल्दी बताएंगे। तो इसका आंसर आपका होगा अजीत सिंह, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन आपके स्क्रीन पे, मुन्नी डाक गाड़ी के पीछे क्यों जाती है? तो बताइएगा फोर्टी सेवन नंबर सवाल का आपको आ, आपका आंसर यानी क्या हो जाएगा, जल्दी बताएंगे। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी चिट्ठी के लिए जाता है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट आपके स्क्रीन पे, डाक गाड़ी के पीछे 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 चिट्ठी के लिए कौन आ जाती है? तो फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मुन्नी, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन आपकी स्क्रीन पे, मान बिस्नी से दूध की जगह क्या मांगती है, मांगता है? उनपचास नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी पानी मांगता है, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पचास आपकी स्क्रीन पे, ईसाई लड़कियां बिस्नी के घर यानी आकर क्या मांगती है? तो बताइएगा ईसाई लड़कियां जो है बिस्नी के घर आकर के क्या मांगती है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी कपड़े मांगते थे, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, देवता का लिंग निर्णय करना है। तो देवता का आपका लिंग निर्णय आपका क्या होगा? तो जानते हैं आप यानी जिस शब्द के अंत में आकार हो तो आपका क्या होता है, यानी पुल्लिंग होता है। तो बिल्कुल आपका आंसर यानी सी राइट आंसर हो जाएंगे, यानी पुल्लिंग। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू आपके स्क्रीन पे, महेश का संधि विच्छेद क्या होगा? महे जोर स होगा या म जोर हेस होगा या महाजोर ईस होगा या आपका महाजोर एस होगा? तो बताइएगा बावन नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा। सो डेफिनेटली आप लोगों का आंसर यानी करेक्ट होना चाहिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी महाजोड़ इस, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री आपके स्क्रीन पे, तपह बोल का संधि विच्छेद आपका क्या हो जाएगा? तो तपह बोल का आपका यानी तपह जोर बल हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन आपके स्क्रीन पे, रविंद्र का संधि विच्छेद आपका क्या हो जाएगा? चौवन नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा रवि जोर इंद्र, यानी क्या हो जाएगा आपका रवि जोर इंद्र हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर आपका option A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव आपके स्क्रीन पे, यानी प्रातः काल शब्द का संधि विच्छेद करना है। फटाफट थोड़ा सा हम आंसर बता रहे हैं क्योंकि समय बहुत हम लोग के पास कम है अब। ठीक है, पचपन नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा? बिल्कुल आप लोगों का आंसर जो एब्सोल्युटली करेक्ट होंगे। पचपन नंबर सवाल का आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, यानी प्रातः जोर काल, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करें फिफ्टी सिक्स नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, यानी दिगंबर का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो दिगंबर का संधि विच्छेद आपका क्या हो जाएगा, यानी दिक जोर अंबर, यानी क्या हो जाएगा आपका, यानी दिक जोर अंबर, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन आपके स्क्रीन पे, पुरातन में कौन सा उपसर्ग होगा? तो पुरातन में आपको कौन सा उपसर्ग होगा? तो डियर स्टूडेंट जैसे कि आपको पता होगा यानी शब्द के शुरू में इसका क्या होता है, यानी उपसर्ग निकाला जाता है। तो आपका क्या होगा, यानी पू होगा, यानी पू जोर आतन, यानी क्या होगा आपका आंसर, यानी ए राइट आंसर हो जाएंगे पू। ठीक है, पर्यवेक्षक में उपसर्ग बताइए। फिफ्टी एट नंबर सवाल का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका यानी पड़ी जोर वीक्षक, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन आपके स्क्रीन पे, निबंध में उपसर्ग बताइए, नी होगा, निब होगा, या आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे नी होगा या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए निबंध में अगर हम लोग उपसर्ग की बात करें तो ये शब्द क्या आपका शुरू में आता है, यानी नी आता है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी A will be the right answer हो जाएंगे। बात करते हैं सिक्सटी नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, अत्यंत में उपसर्ग बताइए। तो अत्यंत का आपको उपसर्ग बताना है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, तो यानी क्या हो जाएगा, अति जोर अयंत, यानी क्या हो जाएगा आपका, यानी अत्यंत, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ आपके स्क्रीन पे, जी जान कौन सा समास होगा। देखिए जिसमें आपका जोर होता है, यानी जो दो जोड़ा वाला होता है, तो वो आपका तुरंत यानी आपको टिक कर देना है, द्विंद समास हो जाएगा आपका, यानी ये क्या हो जाएगा, यानी जिसमें जोर होता है वो आपका तुरंत यानी द्विंद समास हो जाएंगे। विद्या विधा विद्या अभ्यास का विग्रह क्या होगा, तो बताइएगा। सिक्सटी टू नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा, तो विद्यावास का जो आपका होगा यानी विद्या का आभास, यानी ऑप्शन आपका यानी बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री आपके स्क्रीन पे, भरपेट में कौन सा समास है। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो भरपेट जो होगा यानी आपका अविभाव्य समास हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर आपके स्क्रीन पे, यानी चंद्रशेखर में समास बताइए, कर्मधारय, बहुव्रीहि, आपका द्वंद्व, आपका द्विगु। तो सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी बहुव्रीहि समास, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। समाज का विशेषण आपका क्या होता है आपको तो पता ही होगा, समाज का विशेषण यानी सामाजिक हो जाता है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है और बताइए इसका आंसर आपका क्या होगा, यानी स्वर्ण का विशेषण क्या होगा, यानी स्वर्ण का आपको विशेषण बताना है, इसका आंसर आपका क्या होगा। सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी स्वर्णिम, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्सटी सेवन आपके स्क्रीन पे, यानी परिणाम बोधक विशेषण कौन है, परिणाम बोधक विशेषण आपको बताना है। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी मतलब बहुत सा, यानी परिणाम बोधक का विशेषण क्या होगा, यानी बहुत सा हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट आपके स्क्रीन पे, सभा जो होगा आपका यानी कौन सा लिंग होगा। तो आप समझ रहे हैं कि जिस शब्द के अंत में आपका यानी आकार हो तो वो क्या होता है आपका यानी पुल्लिंग क्या होता है, सभा, यानी जिस शब्द के अंत में आकार होता है तो वो आपका क्या होता है, पुल्लिंग होता है। लेकिन कुछ चीज़ को जो है अपवाद में रखा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी पुल्लिंग नहीं होगा, इसका आंसर आपका स्त्रीलिंग होगा, इसीलिए क्योंकि इसको जो है अपवाद में रखा गया है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन आपके स्क्रीन पर, मिठास कौन लिंग है। तो मिठास के बारे में बताना, ये मिठास जो होगा आपका यानी कौन सा लिंग है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मिठास जो आपका यानी स्त्रीलिंग हो जाएंगे, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। सेवेंटी नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, पुस्तक का लिंग निर्णय करना है आपको। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, तो पुस्तक जो होगा आपका यानी स्त्रीलिंग होता है, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर आपके स्क्रीन पे, इनमें से प्रेम के पीर के कवि कौन है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो प्रेम के पीर के जो कवि यानी जायसी है, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू आपके स्क्रीन पे, जायसी की भाषा कौन सी थी। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो जायसी का जो होगा यानी अवधि भाषा का, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री आपके स्क्रीन पे, सूरदास किन कवियों के मध्य यानी श्रेष्ठ माने जाते हैं? तुलसीदास का वल्लभाचार्य के पुष्टि मार्ग भक्ति में अष्टाछाप के आठ कवियों के मध्य आपका कबीरदास या आपका मीराबाई। तो बताइएगा 73 नंबर सवाल का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल आपका आंसर यानी करेक्ट होगा, यानी ऑप्शन बी वल्लभाचार्य के पुष्टि मार्गीय भक्त में अष्टाछाप के आठ कवियों के मध्य, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74 आपके स्क्रीन पे, सूरदास किस काल के कवि है? सूरदास जी जो थे यानी ये किस काल के कवि थे? तो ये थे यानी मध्यकाल के कवि थे, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। तुलसीदास का जन्म कब हुआ था ये बताइए आप लोग। 75 नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो ये जो होगा आपका यानी राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी 1543, यानी ऑप्शन आप लोगों का B will be the right answer हो जाएंगे। तुलसीदास का मूल नाम क्या था? तो तुलसीदास का आपको मूल नाम बताना है। 76 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा? तो तुलसीदास का जो मूल नाम था यानी राम बोला था, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 77 आपके स्क्रीन पे, किसने कहा यानी भक्ति विमुख जो जे धर्म सो सब अधर्म करे गए, यानी बताइए 77 नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल आप लोगों का आंसर यानी एब्सोल्युटली करेक्ट होगा, यानी इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी नभादास, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं 78 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, भक्तमाल में कितने चरित्र का वर्ण, वर्ण मतलब वर्णित है? तो भक्तमाल में कितने चरित्र का वर्णित है? 78 नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो ये दो सौ दो सौ भक्त, भक्तों का यानी चरित्र है, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। 79 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, छत्रसाल दशक के रचनाकार जो है यानी कौन है? 79 नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। छत्रसाल दशक के जो रचनाकार थे यानी भूषण थे, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बताइए 80 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर, भूषण के कविता में कौन सा रस पाया जाता है? तो देखिए भूषण के कविता में कौन सा रस पाया जाता है, तो ये चीज़ आपको पता होगा, यानी वीर रस पाया जाता है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ये क्वेश्चन हम थोड़ा सा रिपीट किए हैं ये, और आपका जो है कवि प्यारे नन्हे बेटे से क्या प्रश्न करता है ये भी आपका थोड़ा रिपीट किए हम, ठीक है। तो ये जो ये करते थे तो यानी बतलाओ आसपास कहाँ लोहा है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। कवि विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए कवि विनोद कुमार शुक्ल के बारे में बताना है, तो ये आपका हो जाएगा यानी राजनांदगांव यानी छत्तीसगढ़, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 83 आपके स्क्रीन पे, गांधी जी की झोपड़ी को देश ने जला दिया था। तो देखिए गांधी जी की झोपड़ी को जो जलाया था यानी एमन साहब के कर्मचारियों ने जला दिया था, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। किस पार्ट में आया है कि किसकी विजय हुई, सेना की कि नागरिकों की? तो बताइएगा चौरासी नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा, यानी इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी हार जीत का, यानी ऑप्शन आपका ए और राइट आंसर हो जाएंगे। ज्ञानंदपति का जन्म कब हुआ था ये चीज आपको बताना है, ठीक है। चलिए तो ज्ञानंदपति का आपको जन्म बताना है। 85 नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल आप लोगों का आंसर यानी करेक्ट होगा, यानी 1 जनवरी 1950 को कवि ज्ञानंद पति का जन्म हुआ था, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। संशयात्मा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार ज्ञानंद पति को यानी कब मिला था? तो 86 नंबर क्वेश्चन का अगर आंसर की बात करें तो इसका आंसर आपका 2006 यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। यानी 87 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, मोपासा किस देश के रहने वाले थे? तो मोपासा के बारे में बताना है ये किस देश के रहने वाले थे। तो ये जो थे यानी फ्रांस के रहने वाले थे, यानी मोपासा किस देश के रहने वाले थे, यानी फ्रांस के रहने वाले थे, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चेखव किस देश के रहने वाले थे, यानी चेखव के बारे में बताना है। 88 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, यानी ये रूस के रहने वाले थे। चेखव जो थे यानी किस देश के रहने वाले थे, रूस के रहने वाले थे, यानी ऑप्शन आपका सी और राइट आंसर हो जाएंगे। पियक्कर में प्रत्यय बताइएगा, 89 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा? तो पियक्कर में जो होगा आपका यानी अक्कर, यानी क्या हो जाएगा आपका यानी अक्कर, अक्कर आता है, लास्ट में क्या आता है प्रत्यय यानी अक्कर आता है, तो इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। लड़कपन शब्द में आपको प्रत्यय बताना है, तो लड़कपन में आपका जो प्रत्यय होगा यानी अपन, लड़कपन, तो आपका यानी ऑप्शन जो है यानी आ, आ, क्या हो जाएगा यानी लड़कपन शब्द में आपको देखना है, तो यहाँ सॉरी इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी अपन, या अपन ऑप्शन में आपका दिया हुआ नहीं है, लड़कपन यानी अकपन, लड़कपन यानी ऑप्शन आपका डी होता है, मतलब सी होता, बट यहाँ ऑप्शन में आपका सी दिया, दिया हुआ नहीं है, ठीक है। तुमुल कोलाहल का अर्थ क्या है, चलिए बताइएगा। हाँ, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, फिर से देख लीजिएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का आपका यानी बताना है आपको तुमुल कोलाहल का अर्थ क्या है, ठीक है। 91 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, तो देखिए तुमुल कोलाहल हो हल्ला नहीं करना, बिल्कुल शांत, या आप देखिएगा इसका अधिक को हल्ला, यानी ऑप्शन आपका सी और राइट आंसर हो जाएंगे। 92 नंबर सवाल, जयशंकर प्रसाद किस वाद से जुड़े हुए थे? तो बताइएगा जयशंकर प्रसाद जो थे यानी किस वाद से जुड़े हुए थे। 92 नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। तो ये जो थे यानी छायावाद से जुड़े हुए थे, यानी ऑप्शन आपका डी और राइट आंसर हो जाएंगे। सुभद्रा कुमारी चौहान के माता पिता का नाम बताइए। तो सुभद्रा कुमारी चौहान के माता पिता का नाम आप लोगों को तो जाहिर सी बात है पता होगा, यानी श्रीमती धीराज कुंवर एवं ठाकुर रामनाथ सिंह, यानी ऑप्शन आपका डी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए कवियत्री सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म यानी कब हुआ था, ठीक है बताना आपको। 94 नंबर सवाल का आपका आंसर हो जाएगा, यानी 16 अगस्त 1904 को इसका यानी क्या हुआ था, यानी जन्म हुआ था, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 95 आपके स्क्रीन पे। रोज शीर्षक कहानी में किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं हो? लेखक लेखन ने पूछा था, पति ने पूछा था, भाई ने, आपका चाचा ने। तो बताइएगा 95 नंबर सवाल का आपका आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल आप लोगों का आंसर यानी एब्सोल्युटली करेक्ट होगा, यानी इसका आंसर आपका लेखक ने पूछा था कि तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं हो, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। कवि शमशेर बहादुर सिंह का जन्म यानी कब हुआ था, तो 96 नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी यानी 13 जनवरी 1911 को जो है कवि शमशेर बहादुर सिंह का यानी जन्म हुआ था, यानी ऑप्शन आप लोगों का B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 97 आपके स्क्रीन पे, मुक्तबोध की आलोचना पुस्तक के नाम लिखिए। तो देखिए मुक्तबोध की आलोचना पुस्तक का जो नाम है वो क्या है, 97 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, तो यानी आपका इसका जो आंसर होगा आपको पता होगा, यानी उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी समीक्षा की समस्या का एक साहित्य की डायरी, ये भी होगा आपका नए साहित्य की सौंदर्य आखिरी रचना क्यों, कामिनी एक पुण्य पूर्ण विचार नई कविता का यानी आत्मसंग्रह, यानी इसका सारा आंसर होगा यानी ऑप्शन डी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए 98 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर, किस कवि से यानी उदित है कि यानी आसमाई लाल लाल किरणें से अंधकार चरिता सा मित्र का शौर्य एक जान एक मित्र का मतलब एक जान जन जन का मित्र का एक। तो बताइए इसका आंसर आपका क्या होगा? बिल्कुल आपका आंसर यानी जन जन का चेहरा एक, यानी ऑप्शन आपका A will be the right answer हो जाएंगे। 99 नंबर क्वेश्चन, अधिनायक शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है? तो अधिनायक जो शीर्षक कविता जो है ये किस पुस्तक से ली गई है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी आत्महत्या के विरुद्ध, यानी ऑप्शन आपका ए और राइट आंसर हो जाएंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड आपके स्क्रीन पे, किसने लिखा है? पूरा पश्चिम से आते हैं नंगे बूचे नर कंकाल सिंहासन पर बैठा उनके तम, तमगे मतलब तमगे कौन लगता है? तो हंड्रेड नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा? यानी रघुवीर शाह इसका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट I hope उम्मीद करता हूं कि आज का क्लास में आपको यानी पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक करके जम करके अपने दोस्तों को शेयर कर दें, क्योंकि आपके लिए हम इतना स्ट्रगल किए तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको इतना करना चाहिए। तो चलेगा यहीं तक आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।